आज की कहानी एक किसान और एक चिडिया की है जिसमें सबसे आसान सा दिखने वाला मार्क सबसे कठिन मार्क साबित होता है आए कहानी शुरू करते है एक बार जंगल में एक चिडिया गानागा रही थी एक किसान बहां से गुजर रहा था जिसके पास एक कीडे से भरा हुआ डबा था चिडिया ने उसे रोका और पूछा तुम्हारे पास डिब्बे में क्या है और तुम कहा जा रहे हो किसान ने जवाब दिया कि उसके पास कीडे हैं और वह बाजार जा रहा है उसे बेचकर कुछ पंक खरीदने किसान ने चिडिये को कीडे दिये और चिडिया ने एक पंक उखार कर उसे दे दिया अगले दिन भी वही हुआ और उसके बाद ऐसा ही चलता रहा जब तक एक दिन ऐसा नहीं आया कि चिडिया के पास और पंक ही नहीं बचे अब वह बचसूरत दिखने लगी और उसने गाना-गाना बंद कर दिया वह कीडे खोजने के लिए भी नहीं उर्पा रही थी जिससे वह भूख से बहुत जल्द ही मर गई आगे और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए